नमस्कार दोस्तों वेलकम वेक टू माई चानल बजर ट्रावलर आज हम आए हैं बुक्तेश्वर महादेव टेंपल में जो की पठांग कोर्ट से लगबग 25 किलोमेटर की दूरी पर से तो है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ की रोड केमिशन कैसी है आप जहां से बात करते हैं कि आप जहां पर कैसे पहुंच सकते हैं पठांग कोट बस टैंड से लगबग 30 किलोमेटर की दूरी पर है यह टेंक चॉंग जहां से आपको थर्ड एक्जिट लेना है टेंक चॉंग से लगबग 600 मेटर की दूरी तय करने पर आप पहुंच जाएंगे इस पर जहां से आपको राइट टन लेना है और पूल को क्रॉस करना है इसके बाद आपको इसी रोड पर बने रहना है लगबग 2.8 किलोमेटर तक और आप पहुंच जाएंगे पठान कोट सिवल होस्पिटल के पास और जहां से आपको लेफ टन लेना है और इसके बाद गाड को ड्राइब करना है लगबग 12 किलोमेटर तक पठान कोट बस्टेंड से लगबग 17.5 किलोमेटर की दूरी तेह करने के बाद आप पहुंच जाएंगे इस चोंग पर जहां से आपको राइट टन लेना है शापूर कंडी की और जाने के लिए शापूर कंडी से लगबग 17. साथ किलोमेटर की दूरी आपको इसी रोड पर तैय करनी है और आपको इसी रोड पर बने रहना है जब आप साड़े साथ किलोमेटर की दूरी तैय कर लेंगे तो आप पहुंच जाएंगे इस जगा पर जहां से आपको लेफट टन लेना है और इसके बाद जहां से लगब तक 2 किलोमेटर की दूरी ताय करने पर आप पहुंच जाएंगे मुक्टेश पर महादे मंदिर की पार्किंग में जहां पर आपको सफिशन पार्किंग जाएगी अपनी गाड़ी को पार्क करने के लिए मुक्टेश्वर महादेब मंदिर की पार्किंग में पहुँचकर आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप अपने हाथ में खाने पीने वाली कोई भी बस्तू को ना पकड़े क्योंकि जहां पर काफी सारे बंदर हैं जो आपके हाथ से खाने पीने वाली बस्तू जा फिर मुबाइल को भी शेन सकते हैं पार्किंग के बिल्कुल पास में ही है एक कंटीन जिसमें से आप पूजा समगरी और खाने पीने वाली बस्तू में ख्रीश सकते हैं मुक्टेश्वन महादेव की पार्किंग के साथ ही है लंगर हॉल जो सुबा 9 वज़े शुरू हो जाता है और 9 वज़े से लेकर रात के 11 मज़े तक आप जहां पर निशूल खाना खा सकते हैं आप अपने शर्दा के उनुसार जहां पर ओफ लाइन या ओन लाइन के मादेम से लंगर सेवा में जोगदान भी दे सकते हैं लंगर हाल के पास जो प्षेड है उसके बाईन तरफ ही आपको टॉयलेट्स की सुबिदा भी मिल जाएगी मुक्टेश्वर महादे मंदिर की जो गुफाएं हैं वो रावी नदी के तट पर स्थित हैं मंदिर तक पहुँचने के लिए आपको पहले लगबग 300 सीडिया नीचे उतरना पड़ता है उसके बाद आप जाकर मंदिर के पास पहुँचते हैं लंगर हौल से नीचे मंदिर की दरफ जाने वाले जो सीडियां हैं इसके जो स्टेप हैं काभी बड़े बड़े हैं तो आप इन सीडियों पर उतरते हुए जल्दवाजी ना करें वो बड़े ही द्यान पूरवक नीचे उतरें इस समय हम पहुंच गए हैं मुक्टेश्पर महादेप मंदिर की गुफाओं के पास इस मंदिर का जो इतिहास है पच्पंसो साल पूराना है और इन गुफाओं का इतिहास जुड़ा हुआ है पाडवों के साथ इन गुफाओं को बचाने के लिए जहां पर अभी कंस्ट्रेक्शन का काम चल रहा है अभी चलते हैं इन गुफाओं के दर्शन करने के लिए सबसे पहले हम पहुंचे पांडव ध्यान कक्ष में पांडव अपने बनवास के बारमे साल में इस जगा पर आये थे जहां पर उन्होंने लगवग अपने छे मीने बतीत किये थे यह मानव निर्मित गुफाएं है और इनका निर्मान पांडवो द्वारा किया गया था ऐसी मानेता है कि पांडव इसी जगा पर बैठ कर तपस्या में अपना ध्यान लगाते थे पांडवो का जो ध्यान कक्षा है अगर आप इसके शत को देखेंगे इस पर शीरी जंतर बना हुआ है अब हम चलते हैं अगली गुफा की और जहां पर है जुदेश्चर का अखन धुना और भवान शिव का शिवलिंग इस समय हम पहुंच के हैं उसके उफा में जहां पर है भवान शिव का शिवलिंग और हमने सबसे पहले भवान शिव के शिवलिंग के दर्शन किए और उनका अशीर वा दिया और उसके बाद जुदेश्चर दुना के दर्शन भी किए इसके बाद हमने पंड़े जी से बाचीत करके इस मंदर के इत्यास के बारे में कुछ शानकारी प्राप्त की बार्वे साल के लास्ट में जहां पहुंचेते हैं से महें ने जहां रहे जब तक किया पांट गुपों का निर्मान किया वो मंदर से लेकर मेरे पीसे तक एक ही गुपा है पांड़ों के सबसे बड़े बाई जो दिश्टर गिमारत की ये कद्धी है ये उनका अखांड दोना है ये चल दा रहा है और के जो मेरे पीशे है जे द्रोपती माता नाम से रसोई थी जहां पर उंगी रसोई थी या जामने मंदर है दो गुपा वीबार है देखने को लेकर एक के दर्सन हो रहे है एक का रास्ता नहीं अभी और दोगुपा जो और थी ये बड़े पहार के पीशे राभी नदी के भी डूप चुकिया सुमा चुकिया खंडत हो चुकिया जे मक्तेशवार दाम है इनको मुक्ति का दाम भी कहते हैं इनको जहां मिन्नी हर्दवार भी कहते हैं मैंने पड़ा है कि मिन्नी हर्दवार जहां पर कुछ लोग अपनी अस्तियां भी वर्व सबसे विशेस बार वगवार संकर जी ने यहां पाड़ों को जीत प्रार्तिका शीरवा दिया था उसके बाद ये राभी नदी पाल करके राजा विराट की नगरी जम्हू स्टेट में चलेगे अखनूर जिनाव नदी के ऊपर एक साल का जो अज्यात वास्तावन को उनने वहां घटा था आप मंदर की तरफ एक बार देखलो मंदर के मत्य के उपट के रगा रखे हमने नौ जे नौ देवियों के दसन है यह बहुत प्राटिकल गया है इदर यहां बाबा बैरनार जिमार इनको थोड़ा द्यान से देखोगे आप इनके सेर के ऊपर नाग देवता जिवराज माना तो अभी जाब आप बाहर निकलोगे वो बाहर वाली गुफा द्यान केक्स वाली गुफा जो देखोगे उस गुफा के सिरी अंदर जाना और उसकी साथ को देखना उसमें सिरी जं उसके नीचे बैठकर पाड़ों द्यान लगाते थे, यहां क्रोडों गुणा फल की प्राप्ति मिलती है, एक विशेस बात और, जो जहां तीन अमामस्या लगातार सनान करता है, उसको हर्दवार के बराबर उन्य का फाल प्राप्त होता है, बहुत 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 दनेवाद पंडिची से बातचित करने के बाद हमने कुछ समय बुगान शीप के चन्नों में बतीत किया, और उसके बाद हम पहुंच के रावी नदी के तट के पास, अगर आप इस जगा के बारे में कुछ पी इंफोमेशन जानना चाहते हैं, तो आप कमेंट बोक्स में डालकर हमसे पूछ सकते हैं, मैं इनका जल्दी से जल्दी जबाब दूँगा, तो जे था हमारा मुक्तेशवर महादेव टेंपल से आज का ब्लोग, अगर आपको हमारा जे ब्लोग पसंद आया है, तो प्लीज, लाइक, सब्सक्राइब और शेर करना ना भूले, पांकि हम एसी और इं झाल